नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे फ्री silai machine के बारे में। पूरे भारत देश में फ्री silai machine का आवेदन शुरू हो गया है। अब आप प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत आप फ्री silai machine का आवेदन कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल से। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फ्री silai machine के लिए आवेदन करते हैं तो सरकार की तरफ से पंद्रह हज़ार रुपये का अनुदान मिलेगा और ट्रेनिंग भी दिया जाएगा। ट्रेनिंग के साथ पर डे पाँच सौ रुपये भी मिलेगा। किस तरह से फ्री silai machine का आवेदन किया जाता है, complete process step by step इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो हंड्रेड वन परसेंट आप खुद से फ्री silai machine का आवेदन कर पाएंगे। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं फ्री silai machine आवेदन करने का कंप्लीट प्रोसेस। फ्री silai machine का आवेदन प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत किया जाता है, इसलिए सबसे पहले प्ले स्टोर से पीएम विश्वकर्मा ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद अप्लीकेंट बेनिफिशरी लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर वही मोबाइल नंबर डालना है जो आधार कार्ड से लिंक है। कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स आ जाएगा। इस फॉर्म में कुछ डिटेल्स फिल नहीं रहेंगे, आपको फिल कर लेना है। यहाँ से मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट कर लेना है, मैरिड हैं या अनमैरिड। उसके बाद कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है, S C, S T, O B C, general, आप जिस भी कैटेगरी से हैं उसे सेलेक्ट कर लेना है। अगर कोई दिव्यांग इस योजना का अप्लाई कर रहा है तो यस को सेलेक्ट करना है, नहीं तो नो को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आप जो काम कर रहे हैं वो सेम स्टेट में कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो यस को सेलेक्ट करना है। अगर आप सेम डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहे हैं तो यस को सेलेक्ट करना है। अगर कोई मिनॉरिटी अप्लाई कर रहा है तो यस को सेलेक्ट करना है और यहाँ से मिनॉरिटी के कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर पहले से ही फिल रहेगा, आधार नंबर भी पहले से फिल रहेगा। अगर पैन कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पर पैन नंबर डालना है। उसके बाद फैमिली डिटेल्स के सेक्शन में आना है। अगर आपका राशन कार्ड बना है तो जितने भी राशन कार्ड में मेंबर हैं सभी का नाम आ जाएगा। अगर किसी सदस्य का नाम नहीं आता है तो ऐड रो पर क्लिक करके नाम ऐड कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपका आधार एड्रेस आ जाएगा जो पहले से फिल रहेगा। ऊपर जो एड्रेस है अगर वही करंट एड्रेस है तो सेम एज आधार एड्रेस पर क्लिक करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो यस को सेलेक्ट करना है।
यहाँ से आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से अपने ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट करना है।
उसके बाद प्रोफेशन ट्रेड डिटेल्स के सेक्शन में आना है और टेलर को सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद इस बॉक्स पर टिक आउट करना है। उसके बाद बिजनेस एड्रेस देना है। अगर आप आधार कार्ड का एड्रेस देना चाहते हैं तो सेम एज आधार एड्रेस को सिलेक्ट करना है। अगर आप कोई दूसरा एड्रेस देना चाहते हैं तो अदर को सेलेक्ट करना है और एड्रेस डाल देना है। उसके बाद सेव पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद बैंक अकाउंट डिटेल्स देना होता है। यहाँ से बैंक अकाउंट के नाम को सिलेक्ट करना है। बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पर डालना है। सर्च के आइकन पर क्लिक करना है। इतना करते ही ब्रांच का नाम आ जाएगा, सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पर फिर से वही अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद क्रेडिट सपोर्ट का ऑप्शन आता है। अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो येस को सेलेक्ट करना है। जितना भी रुपया आप लोन लेना चाहते हैं यहाँ पर डालना है। पहली बार आप एक लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। डिजिटल इंसेंटिव के सेक्शन में आना है। अगर आप यस को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर यूपीआई आईडी डालने को बोला जाता है। यूपीआई आईडी डाल देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज के नीचे आना है। यहाँ पर मार्केटिंग सपोर्ट का ऑप्शन दिया है, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इतना करते ही डिक्लेरेशन का पेज आएगा। इस बॉक्स पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। अब अधिकारी लोग एप्लीकेशन को वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आपको फ़ोन कॉल से बताया जाएगा कि आपको ट्रेनिंग के लिए कहां आना होगा।
ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद पंद्रह हज़ार रुपये अकाउंट में भेज दिए जाएंगे, जिससे आप टूल किट खरीद सकते हैं। सो दोस्तों, इस तरह से आप फ्री सिलाई मशीन का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं।